चलिए आज बनाते हैं बेसन का मोदक, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। एक बार आप लोग इस गणेश चतुर्दशी एक बार आप लोग ज़रूर बनाइएगा। यहाँ पे गैस पे रख दिया है मैंने कढ़ाई। अब उसमें डालेंगे तीन चम्मच मैंने घी डाला है। घी ज़्यादा या कम आप कर सकते हो अपने हिसाब से। अब उसमें डाल देंगे बेसन। बेसन डाल दिया मैंने। अब इसको चलाएंगे, अच्छे से चलाया कीजिए। धीमी आंच पे इसे हमें भुनना है। चलाते रहिए इसको। देखिए ये अब थोड़ी देर में भुन जाएगा। एक बार आप लोग ज़रूर बनाइएगा। जिसे बेसन का लड्डू पसंद है वो बेसन का मोदक इस बार ज़रूर बनाइएगा आप लोग। देखिए ये भुन चुका है। अब अब इसमें डाल देंगे पीसी हुई चीनी। चला लेंगे इसे भी। धीमी आंच ही हमें रखना है। देखिए अब इसमें मैंने डाला है नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा डाल के आप लोग बनाओ एक बार, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसमें मैंने डाला है केसर के धागे, मैंने दूध में भिगो के आधे घंटे पहले रख दिया था, वो डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा महक आता है मिठाई में। अब इसमें मैंने एक कटोरी और दूध डाल दिया है। धीमी आंच पे इसे हमें पकाना है। देखिए दूध को बिल्कुल जला लेना है। एक चम्मच घी और ऊपर से डाल देंगे। चला लेंगे इसे। देखिए अब ये हो चुका है। गैस कर देंगे बंद। इसको हल्का ठंडा होने देंगे। मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है। यहाँ पे लिया है मैंने मोदक वाला मोल्ड, उसमें लगाएंगे घी। अब क्या कर लेंगे, का मोदक अब इसमें बना लेंगे। दोनों तरफ इसे हमें भर लेना है। उधर भी भर लीजिए। देखिए मैंने ये भर लिया है। अब इसको दबा लेंगे अच्छे से, नीचे से भी भर लेंगे अच्छे से, बराबर कर लेंगे।
अब इसको खोलेंगे। देखिए बहुत ही सुंदर सा मोदक बनके रेडी हो गया। अगर आपको मोदक वाली ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और इस गणेश चतुर्दशी एक बार ज़रूर बनाइएगा। बेसन का मोदक बहुत ही टेस्टी बनता है। वीडियो देखने के लिए thank you. Ganpati Bappa Morya.